दोस्तों, अगर आपके पास ऐसा कोई सीक्रेट फ़ोटो या तो वीडियो है और आप इसको कहीं पर सेव करके यानी कि छुपा के रखना चाहती है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको ऐसी बहुत ही बढ़िया एक एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ। इस एप्लीकेशन के ज़रिए आपका जो भी फ़ोटो या तो वीडियो है उसको आप सेव करके रख सकती हैं और उसके बाद में कोई भी बंदा अगर आपका mobile फ़ोन को यूज़ करता है तो वो जो आपका सीक्रेट फ़ोटो या तो वीडियो है उसको नहीं देख पाएगा, ठीक है। तो दोस्तों कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे इसको यूज़ करना है, कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो पर मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर आपको ये सब जानना है तो मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस घंटी को बजा लीजिए और आने वाली नई वीडियो की मजा लीजिए। तो दोस्तों इसके लिए तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है अपनी प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप सर्च बार में टाइप करेंगे गैलरी photo lock, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है गैलरी photo lock और यहाँ से आपको सर्च करना है। जैसे आप सर्च कर देंगे तो यहाँ पर आपको ये वाला एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। तो इस वाले एप्लीकेशन को अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों इस ऐप को मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ और इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जैसे आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे उसके बाद में यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर इस ऐप का इंटरफेस कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप स्टार्ट पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड रखना चाहती है यहाँ पर एक पासवर्ड आप सेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप फोर डिजिट से लेकर आप ट्वेल्व डिजिट तक का यहाँ पर पासवर्ड बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं सिर्फ फोर डिजिट का एक पासवर्ड बना लेता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप पासवर्ड डाल देंगे उसके बाद में यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोबारा आप इससे पासवर्ड को यहाँ पर फिर से कंफर्म करेंगे और फिर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप चाहे तो एक ईमेल आईडी दे सकते हैं ताकि अगर आप अपने पासवर्ड को भूल जाते हैं तो यहाँ पर आप इस ईमेल आईडी के ज़रिए ही इसको रिकवर कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फिर यहाँ पर आप ओके पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपका जो ईमेल आईडी है यहाँ पर आपको ऊपर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्वेश्चन आंसर। तो यहाँ पर आप कोई भी एक क्वेश्चन डालेंगे और उसके बाद में यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर जो भी होगा यहाँ पर आप नीचे डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ simply what is your name, ठीक है। यहाँ पर मैंने ऊपर में डाल दिया what is your name और यहाँ पर नीचे में इसका आंसर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मैंने ऊपर में क्वेश्चन डाला है और यहाँ पर मैंने नीचे इसका आंसर डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर अब उसके बाद में डन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप पासवर्ड को भूल जाते हैं तो यहाँ पर आपने जो भी क्वेश्चन आंसर डाला है उसको भी डालकर आप यहाँ पर अपनी पासवर्ड को रिकवर कर सकती हैं। और यहाँ पर अगर आप इसको भी भूल जाते हैं तो यहाँ पर आपने जो भी ईमेल आईडी दिया है उसी ईमेल आईडी के ज़रिए ही यहाँ पर आप इसको रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मेरा जो एप्लीकेशन है ये बिल्कुल रेडी हो चुका है।
तो यहाँ से दोस्तों अगर आप फ़ोटो को यहाँ पर आप लॉक करके रखना चाहती है तो यहाँ पर अगर आप कोई नई फाइल बना के रखना चाहती है तो यहाँ पर आप प्लस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप जो भी नाम से यहाँ पर फाइल बनाना चाहते हैं उसी का नाम यहाँ पर आप लिखेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैंने सिंपली लिख दिया फ़ोटो, उसके बाद में यहाँ पर आप डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मेरा फ़ोटो लिख कर एक फोल्डर आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं फ़ोटो को सेट करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो का फाइल बनाया था, तो इस फाइल के ऊपर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा इंपोर्ट फ़ोटो, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। गैलरी में से जो भी फ़ोटो को आप यहाँ पर लॉक करके रखना चाहती है सिर्फ उसी फ़ोटो को यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आप लॉक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मैंने दो फोटो को सिलेक्ट किया था, यहाँ पर दोनों फोटो इंपोर्ट जो है ये सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मैंने दो फोटो सिलेक्ट किया था, दोनों फोटो आ चुका है। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर अगर आप वीडियो को यहाँ पर लॉक करके रखना चाहती है तो यहाँ पर आप वीडियो पर टिक लगाएंगे। यहाँ पर आप जो भी फाइल बनाएंगे इसी फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंपोर्ट वीडियोस, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। इस गैलरी में से जो भी वीडियो को आपको लॉक करना है सिर्फ इसी वीडियो को आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं एक वीडियो को सिलेक्ट कर दिया, उसके बाद में यहाँ पर आप लॉक पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पर यहाँ पर मेरा जो वीडियो ये आ चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से इस एप्लीकेशन के ज़रिए ही आप कोई भी सीक्रेटली फ़ोटो या तो वीडियो को आप सेव करके रख सकते हैं।